आपका अमारे चैनल में स्वागत है बार-बार ढकार आने से रोगी के उदर और वक्ष प्रदेसों में दर्द होने लगता है रोगी ऐसहज हो जाता है, मानसिक तनाव भी बढ़ जाता है तो इसके लिए सोट दस तोला, बिधायरा दस तोला, हरड पाश तोला, भूनी हुई हिंग चार तोला, सिंधा नमक एक तोला, चितरक एक तोला एक या दो चुन सुबह सबको अच्छी तरह से मिला ले और फिर इसका एक या दो चुन सुबह और साम को भोजन के बाद जल के साथ सेवन करना है इस चुन के सेवन से डकार या बहुत से डकारों का आना कुछ दिनों में ही ठीक हो जाएगा इसके साथ ही भोजन का पाचन भी उप्युक्त समय में होने लगेगा पेट का फुलना या फिर गैस की समस्या में भी बहतर लाब देखा गया है यदि भोजन उपर ही रहता है तो ये भी अपने अस्थान पर समय में पहुंचना शुरू हो जाएगा जिसके कारण भोजन की दस क्रिया समय में होने लगेगी इससे उदर सुल भी नश्ट हो जाएगा उदर वायू समय वस्था में हो जाती है इस चुन के सेवन से उदर के समस्त विकार नश्ट हो जाते है ये कब जो रोग को भी ठीक करने में सहाया कैं कुपित मल के समस्त दोस्त दूर होते हैं इसे उदर पृद्धेस का सोधन उने लगता है यानि कि पेट की पेट साफ होने लगता है कुछ दिनों तक इस चुण के प्रियोग से पेट की समस्त क्रियाय नियमित होने लगती है ये बहूत ही उप्योगी चुण है उचित पाजन होने के बाद रोगी को भूग भी लगने लगती है जिससे सरीर का पोशन भी उचित धंक से होने लगता है इस चुन को दो मेने के अंदर ही उप्योग में लेना है पुराना चुन अधिक उप्योगी सिद्ध नहीं होगा तो दोस्तो इसी प्रकार और भी रोचक जानकारी के लिए आप अमारे चैनल को लाइक सेर वा सब्सक्राइब करें अमारे चैनल में विजिट करने के लिए धन्यवाद